यहाँ दिया है अठारह अनुपात तेरह दशमलव पाँच समानुपात सोलह अनुपात एक्स, तो इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं, इक्वेशन बना सकते हैं। यहाँ पे यदि हम दशमलव को हटाएं तो एक सौ अस्सी बटे एक सौ पैंतीस होगा बराबर सोलह बटा एक्स। तो हम ऊपर को ऊपर से हटा सकते हैं, मतलब कटा सकते हैं, सीधी सी बात। तो चार चौक सोलह, ये चार चौक सोलह और चार पंचे बीस, ठीक है, पैंतालीस बटा एक सौ पैंतीस है। अब पैंतालीस और एक्स को एक साइड रख देते हैं तो पैंतालीस एक्स होगा ये, और इधर जो है एक सौ पैंतीस जाके चार के साथ गुणा हो जाएगा। और यदि एक्स बराबर करेंगे तो ये चार गुणा एक सौ पैंतीस बटा पैंतालीस। अब इसको नौ से कटाते हैं, नौ पंचे पैंतालीस हो गई और नौ एकम नौ, नौ चार तेरह होता है, नौ पंचे पैंतालीस, यहाँ पंद्रह आएगा। इस तरह से यहाँ ऊपर में आया पंद्रह और नीचे में आया पाँच, फिर हो गया पाँच तिया पंद्रह, ना चार तिया बारह, इसका उत्तर हो जाएगा बारह। ऑप्शन में देखते हैं बारह कहाँ है, ये होगा।